जय हिंद दोस्तों, देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट होने वाला है और ये क्वेश्चन जो है फिजिक्स का बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। हम प्रूफ करने वाले हैं कि एफ बराबर आर बाई टू, ये क्वेश्चन पूछेगा। हम उम्मीद करते हैं अगर आप science का पेपर देंगे 2023 में matric है तो ज़रूर इसको प्रूफ कर देंगे क्योंकि काफ़ी इम्पोर्टेंट। हमने कहा कि एक अवतल दर्पण में एम और एम डैश एक अवतल दर्पण लिए जिसमें एक ए बी प्रकाश की किरण आती है और सी डी बी सी दिशा में चली जाती है, बी सी दिशा में चली जाती है। ये आई आपतन कोण, आर परावर्तन कोण है। इसको हमको प्रूफ करना है एफ बराबर आर बाई टू। तो चलिए इसको कैसे प्रूफ करेंगे इसमें समझते हैं। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, ये जो ए बी है ना, ए बी जो लाइन है यानी ए बी जो किरण है ये समांतर है पी सी का। पी सी का मतलब प्रधान अक्ष के ये समांतर है, आपको पता है। तो ये जो होगा वो तिर्यक रेखा होगा, यानी बी सी तथा बी सी जो होगा वो तिर्यक रेखा होगा, तिर्यक रेखा होगा। बी सी जो होगा वो तिर्यक रेखा होगा। तो तिर्यक रेखा जब होता है तो एकांतर कोण बराबर होता है। देखो दोस्तों, ये कोण इस कोण के बराबर होगा, माने एकांतर कोण, तो ये भी कोण आई हो जाएगा। यानी लिखेंगे एंगल ए बी सी बराबर होगा कोण बी सी एफ का, यानी कि ये कोण इस कोण के बराबर होगा। कोई पूछेगा क्यों, तो कह दीजिएगा एकांतर कोण से, एकांतर कोण से, एकांतर कोण है इसलिए बराबर होगा। अब दोस्तों ध्यान दीजिएगा, एक हम बात कर रहे हैं त्रिभुज बी सी एफ का, बी सी एफ का, यानी बी सी एफ में जब दो कोण, आपको पता है ना परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से, परावर्तन के नियम से दिखाई नहीं दे रहा है, ओके, अब देखिए परावर्तन के नियम से आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होते हैं, यानी कोण आई बराबर कोण आर, ये बराबर होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, जब कोण आई बराबर आर होते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि किसी त्रिभुज में, किसी त्रिभुज में दो कोण बराबर हैं तो ये दोनों भुजा बराबर होगा। एक नियम है, अगर आप त्रिभुज पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि किसी त्रिभुज में दो कोण बराबर होते हैं तो इसके दोनों भुजा क्या होती है, बराबर होती है। यानी कि ये सी एफ बराबर होगा बी एफ का। ध्यान से देखिएगा, इक्वेशन फर्स्ट ले लेते हैं। अब दोस्तों क्या करते हैं, ये मान लेते हैं कि ये जो बी बिंदु है पी के काफ़ी नज़दीक है, यानी बी बिंदु पी के पी बी बिंदु पी के बहुत बहुत आप लिख सकते हैं बहुत नज़दीक है, नज़दीक है, बहुत क्या है, नज़दीक है। जब बहुत नज़दीक होगा तो इसका मतलब हुआ कि बी के जगह पे पी लिख सकते हैं। तो दोस्तों समीकरण एक का यूज करेंगे, समीकरण एक से देखेंगे तो हम क्या करेंगे, बी के जगह पर पी कर देंगे, यानी सी एफ इक्वल हो जाएगा पी एफ का। तो दोस्तों अब ध्यान से देखिएगा, क्या हम ध्यान से देखिएगा, ये जो पी सी है ना, थोड़ा सा शेप देखिएगा, इस पी सी बराबर हम लिख सकते हैं P F plus C F. ध्यान से देखिएगा दोस्तों, आगे देखिए, यहाँ पे हम लिखे हैं पी सी बराबर P F plus C F. तो इसको समझ लीजिए क्यों लिखे हैं। आप बताइए पी सी यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस है, तो क्या इसको P F plus P C लिख सकते हैं कि नहीं? देखो P F plus C F तो पी सी के बराबर हो जाएगा दोस्तों। अब देखो ध्यान से मेरे दोस्तों, अब यहाँ से यहाँ के बीच के दूरी को आर बोलते हैं, यानी वो करता त्रिज्या, और यहाँ से यहाँ के बीच के दूरी को एफ बोलते हैं। समझिएगा ठीक से दोस्तों। अब देखिए आप बताइए P C is equal to, P C is equal to, अब बताइए कि सी एफ पी एफ के इक्वल है, यानी जो सी एफ है बाबू पी एफ के इक्वल है, तो क्या पी एफ को दो बार लिख देंगे तो क्या ये सी एफ के भी इक्वल हो जाएगा कि नहीं? देखिए कैसे, अगर यहाँ पे पी एफ को पहले से रहने देते हैं, आप बताइए जो सी एफ है वो पी एफ के इक्वल है, तो सी एफ को हटाकर एक और पी एफ लिख दें तो एगो पी एफ है एगो P F, two P F हो जाएगा। अब देखो दोस्तों पी सी बराबर हो जाएगा टू, आप पी एफ को बोलते हैं फोकस दूरी। देखो दोस्तों ये फिगर में अगर आप देखिएगा पी एफ को फोकस दूरी को एफ बोलते हैं, तो इसके जगह पे हमने क्या किया, एफ रख दिया। आप पी सी को करता त्रिज्या बोलते हैं तो आर रख दिया, तो हो गया टू एफ। अब दोस्तों बताइए एफ बराबर हो जाएगा, ये टू इधर आएगा तो आर बाई टू हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों हमने प्रूफ कर दिया एफ बराबर आर बाई टू, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपसे पूछने वाला है और बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। जय हिंद दोस्तों।